जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या कर रहा है। तो पहला प्रश्न है आपका, नौ और पच्चीस का मध्यानुपाती ज्ञात करें। दोस्तों आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए तभी फायदा होगी, नहीं तो अगर थोड़ा देख देख करके भागते हैं तो कोई फायदा नहीं होने वाली है। चलिए तो नौ और पच्चीस का मध्य अनुपाती, तो जब भी मध्य अनुपाती बोला बोले तो दोनों संख्या दोनों संख्याओं का गुणनफल गुणनफल बटा इस पर रूट लगा देना है, बस इतना ही करना है दोस्तों, और कुछ भी नहीं करना है। तो अब क्या करना है देखिए, नौ गुने पच्चीस अंडर रूट। अब इसका जब हम वर्गमूल निकालेंगे कितना आएगा, तीन आएगा इसका नौ का, और पच्चीस का पाँच आ जाएगा। अब इसको गुना कर दीजिए, पाँच दिया पंद्रह, तो यही आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ दोस्तों, तो पंद्रह हो गया। चलिए मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ गया होगा दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरे प्रश्न को देखते हैं। दूसरा प्रश्न है आपका, देखिए सेम प्रश्न दोस्तों, मैं दो दो प्रश्न इसलिए लाता हूं कि अगर आपको एक प्रश्न में समझ में नहीं आवे तो दूसरा प्रश्न आप देख करके समझ जाए। फिर बोला छः और चार का मध्यानुपाती ज्ञात करें, तो अंडर रूट कीजिए और छः गुने चौबीस, ठीक है। अब इसको आपको गुना करना पड़ेगा, चौबीस को छः से गुना कर दीजिए, छः चौके चौबीस, दो, छः दूनी बारह और दो चौदह, कितना आ गया, तो एक सौ चौवालीस, और एक सौ चौवालीस का अंडर रूट कीजिए। अब जो है एक सौ चौवालीस का वर्गमूल निकालिए कितना आएगा, तो बारह आएगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो बारह हो जाएगा। चलिए ये तो आपको मध्य अनुपाती निकालने के लिए आपको अब सीख गए होंगे। चलिए आगे देखिए दोस्तों, अब पूरा वीडियो वॉच कीजिए दोस्तों। चलिए तीसरे प्रश्न को देखते हैं और तीसरा प्रश्न देखिए अब क्या बोल रहा है। अब बोल रहा है आपको बारह और तीस का तृतीयानुपाती ज्ञात करें। अब तो तृतीयानुपाती आ गया, तो अब क्या करेंगे देखिए, अब लिखिए बारह गुने बारह, सॉरी बारह गुने तीस होगा, एक मिनट।
बारह गुने तीस, ठीक है, समानुपात का चिन्ह दे दीजिए। अब क्या कीजिए, यही आपका यहाँ बढ़ जाएगा, ठीक है, ये तीस हो जाएगा और गुने अब एक्स कर दीजिए, तो ये बारह और ये गुना हो जाता है तो बारह एक्स हो जाएगा और बराबर ये दोनों गुना हो जाता है तो तीस गुने तीस हो जाएगा। अब x बराबर तीस गुने तीस कीजिए और बटा में बारह कर दीजिए। अब काटिए इसको, चार तीन तीन चौके बारह और तीन दही है तीस, ठीक है, दो दूनी चार और दो पच्चे दस, इसको काट दीजिए दो से पंद्रह बार में, तो पंद्रह पच्चे पचहत्तर। इसका सही आंसर क्या आ गया दोस्तों, तो पचहत्तर आ गया। तो तृतीय अनुपाती कितना आया, तो पचहत्तर आया दोस्तों। चलिए, मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ रही होगी दोस्तों। लगता है बहुत छोटा क्वेश्चन दोस्तों, लेकिन अगर आप नहीं जानिएगा तो ये बहुत बड़ा चीज़ है, ठीक है, और एग्जाम में छोड़ के आ जाइएगा। इसलिए आप पूरा वीडियो वॉच कीजिए। देखिए चौथे प्रश्न को देखिए, फिर चौथा प्रश्न वही है दोस्तों, सोलह और चौबीस का तृतीय अनुपाती ज्ञात करें, ठीक है। अब क्या कीजिए, सोलह अनुपात चौबीस, फिर दीजिए समानुपात का चिन्ह, और फिर यही आपका यहाँ बढ़ जाएगा चौबीस और अनुपात का चिन्ह दीजिए, और ये हो गया आपका एक्स मान लीजिए। अब इसको सोलह और एक्स को गुना कीजिए तो सोलह एक्स हो जाएगा, बराबर ये चौबीस गुने चौबीस कर दीजिए। अब x बराबर x बराबर चौबीस गुने चौबीस बटा सोलह। अब काट दीजिए, चार चौक सोलह, चार छक चौबीस, फिर काटिए चार छक चौबीस, अब छः छक छत्तीस आ जाएगा। इसका सही आंसर क्या आया, तो छत्तीस आया। आपको इतना लिखना भी नहीं दोस्तों, ठीक है। ये जो मैं यहाँ लिख रहा हूँ नीचे में इसको जो लिखा मैं, आपको यहाँ नहीं लिखना है, बस एग्जाम में तो फटाक से यही चौबीस चौबीस के नीचे यहीं से काट देना है, ठीक है, यहीं से काट दीजिए, फटाक से काट दीजिए, इतना लंबा तो आपको करना भी नहीं है। मैं तो, हमारे कुछ छात्र नए हैं तो उनके लिए मैं इतना लंबा करता हूँ, नहीं तो इतना लंबा मैं करता भी नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और पांचवें प्रश्न को देखिए। अबर में आपका प्रश्न है चतुर्थ अनुपाती ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है, देखिए पूरा वीडियो वॉच कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगी दोस्तों। अगर आप जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं जानते तो आप पूरा वीडियो वॉच कीजिए। छः अनुपात पाँच समानुपात इक्कीस, अब चतुर्थ अनुपाती बोल रहा है तो आप ये यहाँ एक्स मान लीजिए, ठीक है। अब ये अंदर अंदर गुना हो जाता है और ये बाहर बाहर जो है सो गुना हो जाता है, तो छः एक्स बराबर पाँच गुने इक्कीस, ठीक है। अब x बराबर, हम तो यहीं काट देते दोस्तों, लेकिन फिर लंबा मैं कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए पाँच गुने इक्कीस बटा छः। अब काटिए, तीन दूनी छः और तीन सती इक्कीस। अब काटिए, अब नहीं कटेगा, सात पच्चे पैंतीस और पैंतीस बटा दो। अब इसको काटिएगा, भाग दीजिएगा तो कितना आएगा, सत्रह पूर्णांक सत्रह पॉइंट पाँच आ जाएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आप लोग को समझ में आ रही होगी। अगर दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए। ठीक है, जितना से जितना आप शेयर कर दीजिए ताकि कमज़ोर से कमज़ोर छात्र भी जो है सो कमज़ोर नहीं रहे दोस्तों, सारे लोग सीख जाए। क्योंकि अगर आपको एग्जाम निकालना है तो आप maths के बिना नहीं निकाल सकते हैं। रिश्ता परिवार जो भी है, दोस्त यार सभी को शेयर कर दीजिए दोस्तों। चलिए अब है छठा प्रश्न, देखिए आप छठा प्रश्न आपका सत्रह अनुपात चौबीस, सत्रह और चौबीस के अनुपात में से प्रत्येक में कितनी जोड़ी या घटाई जाए कि अनुपात एक अनुपात दो हो जाए। अब कुछ नहीं, सिंपल सा है दोस्तों, कितनी जोड़ी या घटाई जाए तो ऐसा करते हैं हम सत्रह बटा इसको चौबीस लिख सकते हैं और इसमें हम x जोड़ देते हैं, दोनों में x जोड़ देते हैं दोस्तों। और बोल रहा प्रत्येक में कितनी जोड़ी या घटाई जाए कि अनुपात एक अनुपात दो हो जाए, तो एक बटा दो हो जाएगा। इस तरह से लिखा गया। अब इतना आप लिख लीजिएगा तो आप बना लीजिएगा। अब देखिए इससे इस दोनों को गुना कीजिए, इसको भी गुना कीजिए और इसको भी गुना कीजिए। ठीक है, तो सत्रह दूनी चौंतीस और ये हो गया दो एक्स। अब बड़ा इसको इस, ये दोनों अंक से गुना कर दीजिए, चौबीस से भी और एक से भी, तो ये चौबीस आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। अब इसको इधर ले आइए, चौंतीस में चौबीस घटा दीजिए, ठीक है, और फिर जो है ये इधर चला जाएगा, तो टू एक्स में एक एक्स घट जाएगा तो एक्स बचेगा, तो चौंतीस में चौबीस घटा तो दस, एक्स बराबर कितना आया तो दस आया। तो क्या जोड़ी या घटाई जाए दोस्तों, तो दस। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो दस हो जाएगा। चलिए मुझे उम्मीद है दोस्तों जो मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ पूरा अच्छी तरह से समझ में आ रहा हो। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो मैं बार बार बोलता हूँ आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, वहाँ भी बहुत सारे प्रश्न का मैं सॉल्व करूँगा दोस्तों। अगर आप लोग टेलीग्राम पे आते हैं, कुछ प्रॉब्लम हो जाती है पढ़ते पढ़ते, तो वहाँ भी मैं सॉल्व करूँगा। आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए दोस्तों, ठीक है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और सातवें प्रश्न को देखते हैं। देखिए सातवां प्रश्न आपका क्या कह रहा है, एक मिनट दोस्तों, देखिए सातवां प्रश्न आपका, दो संख्या है नौ और सोलह के अनुपात में, यदि प्रत्येक संख्या में पंद्रह की वृद्धि की जाए तो अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, तो संख्याएं हैं, तो संख्या वो संख्या कितनी है, तो नौ और सोलह के अनुपात में है, तो नौ और ये सोलह बटा में लिख दीजिए। अब बोल रहा है कि प्रत्येक में पंद्रह की वृद्धि कर दी जाए, वृद्धि कर दी जाए तो पंद्रह जोड़ दीजिए, इसमें भी पंद्रह जोड़ दीजिए, ठीक है। अब इसको ऐसा कीजिए, इसको यहाँ एक्स भी मान लीजिए दोस्तों, ठीक है। पंद्रह की वृद्धि की जाए तो अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, तो दो बटा तीन लिख दीजिए। अब तिरछा गुना कीजिए, इन दोनों से तीन को गुना कीजिए और ये दो से इनको गुना कीजिए तो कितना आ जाएगा, देखिए नौ तिया सत्ताईस एक्स प्लस पंद्रह तिया पैंतालीस, अब जो है बराबर सोलह दूनी बत्तीस एक्स प्लस पंद्रह दूनी तीस। अब घटाइए, ये सत्ताईस चल जाएगा इधर, ठीक है, ये इधर चला जाएगा तो कितना बच जाएगा, तो सत्ताईस तीन दो पाँच, पाँच एक्स बच जाएगा और ये जो है इधर चला आएगा तीस, शॉर्ट कर दिया दोस्तों तो पैंतालीस में तीस घटा दीजिए, कितना बच जाएगा, पंद्रह बच जाएगा। तो x बराबर पाँच से काट दीजिए, पाँच दिया पंद्रह, तो x बराबर कितना आया, तीन आया। तो बोल रहा है कि वो संख्याएं कितनी है, ठीक है, तो संख्या नौ और सोलह के अनुपात में था। अब इसको हम निकालते हैं, देखिए यहाँ पर ये नौ एक्स था और ये एक सोलह एक्स था। अगर हम नौ और एक्स का मान आया तीन गुने तीन कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, सत्ताईस आ जाएगा। और ये सोलह वाला जो है नीचे इसको करता हूँ दोस्तों थोड़ा सा, एक मिनट, और ये जो सोलह एक्स है अगर इसको करते हैं तो सोलह और एक्स का मान तीन आया तो गुने तीन, तो सोलह तिया अड़तालीस। तो यही आपका आंसर आ गया सत्ताईस और अड़तालीस। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, तो सत्ताईस और अड़तालीस हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और आठवें प्रश्न को देखते हैं हम लोग। आठवां प्रश्न है आपका, देखिए आप लोग वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए दोस्तों, ताकि अभी मैं मध्य अनुपाती बताया हूँ, ठीक है। तो आप ऐसा कीजिए, वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए, देखिए कि आपसे ये प्रश्न बन रहा है कि नहीं। अगर बनता है तो कमेंट कीजिए, हाँ सर हमसे आसानी से बन गया, और नहीं बनता है तो पर भी कमेंट कीजिए, नहीं सर हमको थोड़ा सा दिक्कत हो गई। चलिए अब क्या करना है सो देखिए।
ये 0.02 गुने 0.32। और मध्य अनुपाती में क्या बोले थे कि अंडर रूट करना पड़ेगा आपको, अंडर रूट कर दीजिए, दोनों संख्या को गुणनफल और, और अंडर रूट कर देना है। तो अब हम यही लिख देते दोस्तों, ठीक है, यही हम शॉर्ट कर दे रहे हैं। ये पॉइंट कटा तो एक और दो अंक है तो दो जीरो, और एक पॉइंट कटा तो एक और दो अंक है तो दो जीरो। अब देखिए ये कितना है, बत्तीस और ये दो बचा, तो बत्तीस दूनी चौंसठ हो गया। और सौ और सौ का अगर वर्गमूल लेंगे तो एक ठो सौ आ जाएगा, ठीक है। और फिर इसका अगर हम चौंसठ का लेते हैं तो आठ आ जाएगा और ये सौ आ जाएगा। अब इसको काट दीजिए, चार दूनी आठ और पच्चीस चौके सौ। अब इसको दो बटा पच्चीस आया और इसको अगर हम भागा देते हैं कितना आ जाएगा दोस्तों, बताइए आप लोग बताइए। देखिए ये आ जाएगा डी नंबर 0.08 परसेंट। इसको मैं दे करके दिखा देता हूँ दोस्तों, दो है यहाँ पच्चीस पॉइंट जीरो, अब फिर भी नहीं जाएगा, जीरो ले लीजिए, एक जीरो यहाँ एक जीरो यहाँ, तो पच्चीस अठे दो सौ, ये कट गया आपका, तो पॉइंट जीरो एट यही आया आपका आंसर। तो सही आंसर क्या हो गया, तो डी नंबर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नौवें प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। अब इतना जो मैं बताया दोस्तों, अब इस तरह का प्रश्न अगर आपका एग्जाम में आ जाता है और पूरा वीडियो वॉच किए हैं तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए कि मैं जो भी बताता हूँ एकदम सिंपल तरीके से बताता हूँ। कोशिश करता हूँ कि जितना अच्छे तरह से आप लोगों को समझा दूँ कि एक बार में समझ में आ जाए तो फिर आपको दिक्कत नहीं हो। चलिए नौवें प्रश्न को देखते हैं। एक थैले में एक रुपया पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के पाँच छः आठ के अनुपात में है। यदि कुल राशि दो सौ चालीस रुपया हो तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है? अब देखिए सिंपल है दोस्तों, एक रुपया पचास पैसे पच्चीस पैसे, संख्या पाँच छः आठ, तो एक रुपया पचास पैसे और पच्चीस पैसे, इनकी संख्या पाँच छः आठ। अब इसी के नीचे संख्या यहाँ लिखिए, संख्या पाँच छः और आठ। अब इसको गुना कर दीजिए, ये पाँच रुपया हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, तीन रुपया हो जाएगा, और ये पच्चीस पैसा का सिक्का आठ है तो ये कितना हो जाएगा, तो दो रुपया हो जाएगा। ठीक है, अब सब में एक्स लगा दीजिए, और बोल रहा है कि यदि कुल राशि 240 है तो इतना जोड़ने पर 240 आना चाहिए। अब इसको जोड़ दीजिए, पाँच तीन आठ दो दस, दस एक्स, पाँच तीन आठ दो दस, दस एक्स बराबर दो सौ चालीस। तो एक्स बराबर, एक्स बराबर इसको काट दीजिए, ये चौबीस आ गया, ठीक है, ये तो एक्स बराबर चौबीस आ गया। अब बोल रहा है हमारा पच्चीस पर पैसे के सिक्के, सिक्कों की संख्या कितनी है, तो सिक्कों की संख्या कितनी है देखिए बताइए आप लोग। तो पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या कितना है, देखिए आठ है। कितना है दोस्तों, आठ। तो आठ एक्स, एक्स यहाँ ही मानना था हमको, ठीक है। चलिए तो क्या है, आठ एक्स है, तो आठ गुने एक्स का मान कितना आया, चौबीस, चौबीस से गुना कर दीजिए और इसको गुना करते हैं तो कितना आ जाएगा, एक सौ बानवे आ जाएगा दोस्तों। चार आठ आठ चौक बत्तीस सोलह, हाँ एक सौ बानवे आ जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर हो जाएगा। मुझे उम्मीद है दोस्तों आप लोग को समझ में आ गई होगी, कुछ नहीं है, सिंपल सा है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और दसवें प्रश्न को देखते हैं। दसवां प्रश्न है आपका, देखिए ये तो आपसे बन जाना चाहिए दोस्तों। दसवां प्रश्न, एक बॉक्स में एक रुपया, पाँच रुपया और दस रुपये के कुल धन राशि 640 है। प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या समान है तो कुल मिलाकर उसके पास कितने नोट हैं। चलिए देखिए कैसे बनेगा। एक रुपया, एक रुपया लिखिए यहाँ पर, पाँच रुपया और दस रुपया। दस रुपया के रूप में कुल धन 640 है, कितना है तो 640 है। सब में एक्स मान लीजिए आप। तो प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या समान है, इसको आप केयर कीजिएगा। इतना बराबर 640। अब इसको जोड़ दीजिए, एक एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस दस एक्स बराबर छः सौ चालीस। थोड़ा सा लंबा मैं कर दिया हूँ ताकि समझने में सबको आसान हो जाए। पाँच एक छः और दस सोलह, सोलह एक्स बराबर छः सौ चालीस। तो एक्स बराबर कितना बचेगा, सोलह चौके चौंसठ, एक जीरो था, एक जीरो, ठीक है। तो एक्स बराबर चालीस आएगा। अब बोल रहा है, आप ध्यान देने वाली बात है दोस्तों, आप ध्यान दीजिएगा। बोला प्रत्येक प्रकार की नोटों की संख्या समान है, तो नोट कितने प्रकार के हैं, एक रुपया के, पाँच रुपया के, दस रुपया, कितने प्रकार के हैं, तो तीन प्रकार के हैं। यानी x plus x plus x बराबर कितना?
इसको नहीं, चालीस नहीं लिखे, ठीक है। तो कितने प्रकार के हो गए? तो तीन प्रकार के, तो थ्री एक्स, अब थ्री एक्स तो थ्री और एक्स का मान कितना आ गया है, ये इस एक्स यहाँ पर लिख दीजिए तो चालीस, इस चालीस से आप गुना कर दीजिए तो एक सौ बीस आया। तो प्रत्येक प्रकार की नोटों की संख्या कितनी है? तो एक सौ बीस है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? तो एक सौ बीस हो जाएगा दोस्तों। चलिए, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे दोस्तों। आप लोग टेलीग्राम भी ज्वाइन कर दें ताकि आप लोग को अगर दिक्कत होती है वहाँ किसी तरह का तो मैं टेलीग्राम पे आप लोगों को हेल्प करूँगा दोस्तों। मैं हमेशा आप लोगों के साथ हूँ और हमेशा अवेलेबल हूँ। चलिए, thank you.